प्यारे बेटे, जीवन के रास्ते पर कुछ बातें तुम्हें हमेशा याद रखनी है। तुम्हें उनके प्रति अपने मन में कभी कोई दुर्भावना नहीं रखनी है, जो तुम्हारे लिए अच्छा व्यवहार नहीं रखते हैं, सिवाय तुम्हारी माता और मेरी। और किसी की भी यह ज़िम्मेदारी नहीं होती कि वह तुमसे तुम्हारे मन मुताबिक पेश आए। जो तुम्हारे लिए अच्छे हैं, वो तुम्हारा खजाना है। उन्हें शुक्रिया अदा करना तुम्हारा फ़र्ज़ है और साथ ही उनसे सावधान भी रहना है, क्योंकि हर एक कदम में उस इंसान का स्वयं का एक उद्देश्य ज़रूर होता है। जब एक व्यक्ति तुम्हारे लिए अच्छा है तो इसका सिर्फ़ यही मतलब नहीं है कि वह तुम्हें पसंद करता है। तुम्हें सावधान रहना है, जल्दी में उसे एक अच्छी दोस्त के रूप में मत मानना। कुछ भी ऐसा नहीं है जो अति आवश्यक हो और न ही दुनिया में ऐसा कुछ है जो तुम्हारे पास होना ही चाहिए। जब तुम इस विचार को समझ लोगे, तब यह जीवन तुम्हारे लिए बहुत सहज हो जाएगा, बहुत इजी हो जाएगा, बहुत नम्र हो जाएगा। तुम्हें कुछ भी खो जाने का या फिर कुछ भी कोई प्रिय तुमसे बिछुड़ जाने से दुख का एहसास बिल्कुल भी नहीं होगा। तुम्हें उनके कारण भी कुछ अच्छे बुरे का एहसास नहीं होगा जो तुम्हारे आसपास रहते हुए पीठ पीछे तुम्हारी आलोचना करते हैं। जीवन छोटा है और हर दिन गिना जाता है। तुम्हें खुशी मिले इसके लिए कभी भी एक नए दिन या नई घटना या फिर एक नए व्यक्ति का इंतज़ार मत करना, कभी मत करना। प्रत्येक पल को स्थिर, सकारात्मक एवं आनंद के साथ जी लेना तुम्हारा अपना निर्णय होगा और इस निर्णय पर अडिग रहना भी तुम्हारे व्यक्तित्व की खासियत होनी चाहिए। कोई भी अच्छा पल के लिए कोई अच्छा समय नहीं आता, हर पल अच्छा है, उसको आप कैसे इस्तेमाल करते हैं, कैसे एंजॉय करते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। करने योग्य कार्यों को कभी स्थगित ना करना। यदि तुम्हारे पास करने योग्य कार्य है तो उसे उसी समय पूर्ण करना। अपने आप से यह कहते रहना होगा कि मैं नहीं तो और कौन करेगा, और अब नहीं किया तो फिर कब करूँगा। कार्य को पूर्ण करके रिलैक्स होने में बहुत आनंद का एहसास होता है। और जो काम पेंडिंग हो जाता है उसके लिए अपने आप में एक टेंशन सी खड़ी रहती है, इसलिए काम को टाइमली और पूरे करके निश्चित हो जाइए। प्यार एक क्षणिक भावना है जो समय के साथ क्षय होता है, साथ ही यह स्थिति जन्य दिमागी हालत पर भी निर्भर करता है। यदि तुम्हारा अति प्रिय साथी तुमसे छोड़कर चला जाए तो परिस्थिति को समझ समय पर छोड़ देना। समय सभी दुख और दर्दों की रामबाण औषधि है। प्रेम के सुंदर व अति मिठास भरे एहसास को दीवानगी तक नहीं आने देना। दीवानों की तो स्वयं प्रेम भी कदर करना छोड़ देता है। प्रेम का यह एहसास जन कल्याण के कार्य और ईश्वर से दोस्ती करवाता है, तो समझना कि तुम प्रेम के मायने जान गए हो।
इस प्रेम में संलग्न तुम्हारा साथी और तुम इस दुनिया से कुछ कर देने के बाद भी साथ साथ रहोगे। बाकी लोगों के हृदय में, आने वाली पीढ़ियों के दिलों में तब हर जर्रा तुम्हारे प्रेम के सृजन से जीवित रहेगा, हमेशा जीवित रहेगा। बहुत से लोग पर्याप्त शिक्षा नहीं प्राप्त करते हैं, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि उन सब में भी कोई कोई भी कामयाबी इंसान नहीं बन सका। जितनी भी शिक्षा तुम प्राप्त करोगे, वह सदा तुम्हारे साथ एक हथियार की तरह साथ रहेगी। एक व्यक्ति रंग से राजा तक पहुँचता, उसे रंग से ही अपना सफ़र प्रारंभ होता। रंग से बिल्कुल ज़ीरो से हीरो बनना, ये प्रैक्टिकल होता ही है। कभी भी असफलताओं से निराश मत होना, थक कर बैठना मत, क्योंकि असफलताएँ कभी कभी बहुत श्रेष्ठ पाठ पढ़ा जाती है, जो एक सफलता शायद कभी भी नहीं सिखा पाती। कितनी भी किताबें पढ़ लें, कितने भी हम लोग टेक्निकल समझ लें, लेकिन फेलर, लाइफ में फेलर एक ऐसा समय होता है जो अच्छा सा अच्छा पाठ पढ़ा देती है। जो सबक या पाठ तुम असफलता के द्वारा सीखोगे वह आसानी से तो कदापि न भुलाया जा सकेगा। अपनी गलतियों से सीखना भी है, उन गलतियों को कभी दोहराने मत देना। नई गलतियाँ करना ताकि नया पाठ सीखने को मिले। बार बार गलतियाँ करना, बार बार नया पाठ सीखने को मिले। जब मैं वृद्ध हो जाऊँगा, तुमसे आर्थिक सहायता के लिए न तो कभी कहूँगा, न ही आशा रखूँगा, न कभी हाथ फैलाने के लायक रहूँगा। भगवान ना करे कि कभी मुझे हाथ फैलाना पड़े। तब तक तुम्हें आर्थिक सहारा देना मेरी ज़िम्मेदारी है और इसे मैं आनंद के साथ पूरी करने की ईमानदार कोशिश करता रहूँगा। जब तक तुम बड़े होकर आर्थिक रूप से अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाओगे, ये मेरी ज़िम्मेदारी है। दुनिया में कोई भी चीज़ मुफ़्त में नहीं मिलती। जो खाना तुमने पाया है, भले ही वह तुमने स्वयं पकाया है, स्वादिष्ट न लगे तो सोचना कि तुमने तुम्हारे स्वाद के स्तर तक का परिश्रम नहीं किया। भाग्य से स्वादिष्ट खाना पा जाने का इंतज़ार कभी मत करना, क्योंकि यह इंतज़ार कभी खत्म भी नहीं होता है। धारण करना उसे स्तर का परिश्रम करने का, जिसके पूर्ण करने पर तुम अपने मन के मुताबिक स्वादिष्ट खाना प्राप्त करने की उम्मीद रख सकोगे। इस प्रकृति में बसा सब कुछ विद्यमान है, जैसा तुम सोचते हो, पाना चाहते हो, लेकिन यह भी ज़रूरी याद रखना कि यह प्रकृति परिश्रम के रूप में जब यथार्थ कीमत वसूल लेती है, तब ही वह पसंदीदा वस्तु तुम्हें प्रदान करती है। कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं तुम्हारे साथ कितने समय तक रहता हूँ। जितने भी समय मैं तुम्हारे साथ रहूँ, वह तुम्हारी धरोहर है।
उस धरोहर जिसे तुम्हें, तुमसे कोई नहीं छीन सकेगा। जो भी तुम्हारे साथ थे, तुम्हारे आसपास है, उनका आभारी रहो। तुम उनके साथ रहकर जो पाते हो उसका सम्मान करना कुछ भी अस्थायी नहीं है। मुझे और तुम्हारी माँ को तुम पर भरोसा है और तुम्हारी योग्यताओं पर विश्वास है, इसलिए हम दोनों तुम्हें प्यार करते हैं, बहुत सारा प्यार करते हैं। तुम्हारे हर कदम पर मुझे और तुम्हारी माँ को नाज रहता है और तुम्हें सदा हमारा हमेशा सहयोग मिलता रहेगा। ईश्वर को तुम्हारे रूप में बेटा पाकर, ईश्वर को तुम्हारे रूप में बेटा पाकर हम धन्य हो गए और ईश्वर के आभारी है कि मैं तुम्हारे पिता तो प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से हूँ, लेकिन इंसानी रिश्तों के मुताबिक तुम्हारा एक सार्थक दोस्त भी हूँ। तुम कभी भी मुझसे किसी भी विषय पर चर्चा या राज राय मशवरा करने को स्वतंत्र हो। तुम्हारे हर सुख दुख उलझन समाधान मुझे वही एहसास देते हैं जैसा तुम्हें होता है। तुम मेरे नए एवं संवर्धित भाग हो। प्यारे बेटे, कोई तुम पर हंसता है तो दुखी मत होना। हंसने वाले लोग सदा ही रहेंगे ही, लेकिन मुझ पर भी लोग हंसते हैं, हंसते थे, हंसते हैं और हंसते रहेंगे। लेकिन तुम्हें तो सतत रूप से अपने पथ पर चलते जाना है। जब मुझ पर लोग हंसते हैं तो मुझे बड़ा अच्छा फील होता है कि चलो उनके मुझ पर हंसते तो हैं। अपनी यात्रा और सोच से कभी विचलित मत होना। माता पिता शिक्षक ये तुम्हारे खजाने हैं। अपने आप को श्रेष्ठ और श्रेष्ठ और श्रेष्ठ बनाने के लिए इनमें कितना भी लोग कभी ना नहीं होगी। इनमें कितना भी लोग कभी ज़िंदगी में कमी ना होगी। तुम्हारा पिता। तुम दिन दोनों रात चौगुनी तरक्की करो, यही दिली ख्वाहिश है।